The graph of the line 2y plus 3x equals to 7 is given. Determine its x-intercept. तो अगर हम याद करने की कोशिश करें तो x-intercept किसी भी लाइन का वो होता है जिस पॉइंट पे ये लाइन x axis को कट कर रही है, यानी कि point at which point at at which line cuts x axis. तो अगर हम पॉइंट देखने की कोशिश करें तो वो पॉइंट ये रहा। इस पॉइंट पे मेरी लाइन x axis को कट करती है। ये पॉइंट मेरा दो और तीन के बीच में है, लेकिन एग्जैक्ट वैल्यू निकालना graph से थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन हमें इस लाइन की इक्वेशन भी दी हुई है। इस लाइन की इक्वेशन है two y plus three x equals to seven, जिसका मतलब ये है कि सारे पॉइंट्स जो भी इस लाइन पे लाई कर रहे होंगे उन सारे पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स इस लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। इस पॉइंट की अगर मैं बात करूं जो हम निकालना चाह रहे हैं, जो हमारा x intercept है, इस पॉइंट का y coordinate मेरा जीरो है क्योंकि ये x axis पे लाई कर रहा है। तो अगर मैं y coordinate zero डाल दूं, अगर मैं इस इक्वेशन में two y plus three x equal to seven, इसमें अगर मैं y coordinate zero डाल दूं तो जो x की वैल्यू आएगी वो इसका x intercept हो जाएगा। तो अगर मैं y zero डालता हूं तो ये हो जाता है zero plus three x equals to seven, यानी कि three x equals to seven. और दोनों साइड अगर मैं थ्री से डिवाइड करूं तो ये हो जाएगा x equals to seven by three. तो x equals to seven by three ये मेरी एग्जैक्ट वैल्यू हो जाएगी इस पॉइंट की। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे seven by three comma zero और ये हो जाएगा इस लाइन का x intercept. अब वैसे हमसे पूछा नहीं है, बट अगर हमें इसका y intercept निकालना होता, अगर हमें इसका y intercept निकालना होता तो ये पॉइंट मेरा थ्री और फोर के बीच में लाई कर रहा है। इस पॉइंट की बात करूं अगर तो ये है हमारा y intercept, और इसकी अगर मुझे एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी होती तो मैं इस इक्वेशन में y की जगह x को जीरो करता। अगर मैं इस x को जीरो करता तो ये हो जाता two y equals to seven. अगर मैं यहाँ लिखूं तो ये हो जाता two y equals to seven, और अगर मैं दोनों साइड इसे टू से डिवाइड करूं तो ये हो जाता y equals to seven by two, यानी कि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हो जाते zero comma seven by two, और ये हो जाता हमारा इस लाइन का y intercept.